Hello student, myself Shailesh Kumar Maurya और आज हम अपने M.S. Chauhan के क्वेश्चन आंसर के सीरीज़ को फर्दर कंटिन्यू करते हैं। आज हम करेंगे आपके Alkyl halides में सब्सटीट्यूशन वाले चैप्टर का क्वेश्चन 11। ठीक है, इस क्वेश्चन में हमसे पूछ रखा है कि rank the following in order of decreasing rate of solvolysis with aqueous ethanol, faster से स्लोवेस्ट में आपको अरेंज करना है। तो देखिए, ये जो सॉल्वोसिस की रिएक्शन होती है ये आपको पता होना चाहिए, ये SN1 मैकेनिज्म को फॉलो करती है। ठीक है, तो इसको SN1 मैकेनिज्म फॉलो करना है। तो अगर आप ध्यान से तीन जो कंपाउंड बने हुए हैं उसको एक बार आप देखिए, यहाँ पे क्या क्या बना हुआ है, C H two C C H three, फिर यहाँ पे है बी आर, एक हमको कुछ इस टाइप से कंपाउंड दे रखा, ठीक है, वन ब्रोमो वन मिथाइल साइक्लोहेक्सेन, और लास्टली हमको ये कंपाउंड दे रखा है। ठीक है, इन तीनों को एक बार हम यहाँ पे जल्दी से ड्रॉ कर लेते हैं। ठीक है, आपको रेट ऑफ सॉल्वोसिस कंपेयर करना है। ठीक है, वैसे तो मैं आपको बताऊं कि सॉल्वोसिस होता क्या है। सॉल्वोसिस एक ऐसा जनरल टर्म है जब सॉल्वेंट आपका न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करने लग जाए। अगर वाटर यही काम करने लग जाता है तो उसको हाइड्रोलिसिस कहते हैं। इसी तरह से ईथे, मतलब कोई भी अगर सॉल्वेंट जब खुद ही न्यूक्लियोफाइल की तरह वर्क करने लगे तो उसको हम सॉल्वोसिस कहते हैं। वो अलग-अलग सॉल्वेंट के नाम के हिसाब से अलग-अलग चेंज होता सकता है। वाटर के केस में हाइड्रोलिसिस बोलते हैं। ये आपका SN1 reaction को फॉलो करता है। तो आप देखिए, ये जो आपका है, जहाँ से ये जो हेलोजन लगा हुआ है, ये कैसा कार्बन है, sp2 हाइब्रिडाइज्ड कार्बन है। यहाँ पे ये रिएक्शन होना फिजिबल नहीं है, तो इसको हमने यहाँ से हटा दिया। ठीक है, यानी इसका नंबर तो लास्ट में आएगा। अब बचता है ये कार्बन और ये कार्बन। अब देखिए, ये जो कार्बन है ये पर्टिकुलरली कैसा है, 3 डिग्री है, और ये वाला कार्बन कैसा है आपका, 2 डिग्री है। SN1 reaction कहाँ पे फास्ट होती है, 3 डिग्री में। सबसे अच्छा रेट कौन सा हो जाएगा, सेकंड वाले कंपाउंड का। उसके बाद किसका नंबर आएगा, थर्ड वाले कंपाउंड का। फिर किसका नंबर आएगा, फर्स्ट वाले कंपाउंड का। तो इस हिसाब से देखेंगे तो 2 3 1, तो कौन सा आंसर सही हो जाएगा, ऑप्शन सी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question 12, the reaction of 4 bromo benzyl chloride. ठीक है, देखिए इसकी पहले स्ट्रक्चर बनाते हैं। क्वेश्चन 14 हम सॉल्व, 12 सॉल्व कर रहे हैं। ठीक है, क्या दे रखा है अपने को, फोर्थ पोजीशन पे क्या लगाना है, ब्रोमो लगाना है और बेंजाइल क्लोराइड लगाना है। बेंजाइल क्लोराइड का मतलब क्या हो जाएगा, C H two C L. ठीक है, ये हो जाएगा विथ सोडियम साइनाइड। किसके साथ में रिएक्शन करानी है, N A plus C N minus के साथ में रिएक्शन करानी है। तो आपको बताना है कि leads to the formation of क्या होगा। तो अब आप बताइए, सबसे पहले मैंने आपको पहले ही बताया था कि लिविंग ग्रुप पहचानना आना चाहिए। क्या ये बी आर लिविंग ग्रुप होगा क्या यहाँ पे? नहीं। क्यों, क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये एक sp2 हाइब्रिडाइज्ड कार्बन से अटैच है, ये अच्छा लिविंग ग्रुप की तरह काम नहीं करेगा। तो कौन इसमें लिविंग ग्रुप हो जाएगा हमारा, सी एल इसमें क्या हो जाएगा, लिविंग ग्रुप की तरह हो जाएगा। ठीक है, तो बेसिकली हो गया क्या कि ये सी एन यहाँ पे अटैक करेगा और ये सी एल इस तरह से लीव कर जाएगा। तो हमारा फाइनल कंपाउंड क्या बन जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा बी आर, यहाँ पे हो जाएगा सी एच टू, यहाँ पे हो जाएगा सी एन, तो ये हो जाएगा। तो अब इसका नाम कैसे लिखेंगे, फोर ब्रोमो बेंजाइल साइनाइड लिख देंगे। अब बेंजाइल पोजीशन पे आपका क्लोराइड तो नहीं है, क्या है, साइनाइड, तो क्या नाम हो जाएगा, फोर ब्रोमो बेंजाइल साइनाइड। ऐसा हमको किस ऑप्शन में दे रखा है, ऑप्शन ए में दे रखा है, तो वो क्या हो जाएगा हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आइए क्वेश्चन थर्टीन करते हैं अपन, ठीक है। क्वेश्चन थर्टीन हमसे पूछता है कि which of the following reactant will not favour nucleophilic substitutionreaction। इनमें से कौन सा ऐसा रिएक्टेंट है जो न्यूक्लियोफिलिक substitutionreaction को फॉलो नहीं करता है। तो एक एक करके हम सभी को ड्रॉ कर लेते हैं। देखिए फर्स्ट में तो आपको ये समझ में आ रहा है कि इसमें क्या है, ये ब्रिज हेड पोजीशन है, ये वाला कार्बन ब्रिज है, तो bridge head neither S N one nor S N two कुछ भी फेवर नहीं करता, तो ये तो नहीं हो सकता, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या लिखा हुआ, पी एच पी आर लिखा हुआ है, ठीक है, यानी इसका अगर स्ट्रक्चर बनाए तो ये कुछ इस टाइप से लिखा हुआ। फिर समझ में आ रहा है कि ये कार्बन कैसा है, एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड है, तो इसमें भी S N one S N two कुछ नहीं हो सकता इस पर्टिकुलर में, तो ये भी हो जाएगा। यानी इस हिसाब से हमारा आंसर डी तो करेक्ट हो जाता है, ठीक है, ऑल ऑफ दिस। अब दिक्कत जाती है हमको सी वाले ऑप्शन के अंदर, इसमें थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है और इसको एज अ एक्सेप्शन भी आप याद रखना, ठीक है। ये जो गिवन कंपाउंड यहाँ पे बना हुआ है ये ना तो एस एन वन रिएक्शन को फॉलो करता है ना ही एस एन टू, यानी इस पर्टिकुलर कंपाउंड में ना ही एस एन वन होता है ना ही एस एन टू होता है। चलिए एक एक करके समझते हैं। पहले एक बार एस एन टू के लिए समझते हैं कि यहाँ पे एस एन टू क्यों नहीं हो सकता। देखिए एस एन टू के लिए हमको पता है क्या होना चाहिए, बैक साइड से अटैक होना चाहिए। अब ये जो कार्बन है, ठीक है, इसका बैक साइड क्या है, ये पूरा बैक साइड है, लेकिन ये तो पूरा क्या है, स्टेरिकली हिंडर्ड है। क्या बैक साइड से अटैक पॉसिबल है क्या किसी भी डायरेक्शन से? नहीं, तो यहाँ पे एस एन टू तो नहीं हो सकता, ठीक है। अब समझते हैं एस एन वन के लिए। अब एस एन वन में क्या दिक्कत है, देखिए एस एन वन के लिए हमको ऑर्डर पता होता है थ्री डिग्री, फिर टू डिग्री, फिर वन डिग्री, ऑलमोस्ट वन डिग्री में ना के बराबर एस एन वन होता है। अब यहाँ जिस कार्बन से ये बी आर अटैच है ये कैसा है आपका, वन डिग्री है, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पे एस एन वन रिएक्शन नहीं होती है। अब कुछ लोग का लॉजिक ये होता है कि सर अगर यहाँ से बी आर हट जाए, यहाँ पे कार्बोकैटायन बनेगा, ये अगर रीअरेंज करवा ले तब तो ये थ्री डिग्री में हो जाएगा, तब तो यहाँ पे एस एन वन रिएक्शन होनी चाहिए। यहाँ पे दिक्कत क्या आती है कि ये जब आप रीअरेंज करा रहे हैं या ये सारी चीज़ करा रहे हैं, इसके लिए फोरमोस्ट कंडीशन क्या है, जब जैसे मान लीजिए अगर रीअरेंज कराने के बाद कंपाउंड में एनर्जी ज़्यादा रिलीज़ हो गई तब तो वो चीज़ फेवरेबल हो पाएगी, लेकिन ये जो फर्स्ट स्टेप है ना, जब ये बी आर आपका निकलेगा, ध्यान सुनिएगा मैं ये कह रहा हूँ, ये जो फर्स्ट स्टेप है जब आपको इसके अंदर से बी आर निकालना है और कार्बोकैटायन बनाना है, इस स्टेप में हमको इतनी एनर्जी देनी पड़ जाती है इस कंपाउंड को जितना कि ये सब रीअरेंजमेंट करके उतनी रिलीज नहीं होती है। यानी ओवरऑल देखेंगे तो ये प्रोसेस कैसा हो जाता है, एंडोथर्मिक हो जाता है। इस पर्टिकुलर वजह से ये रीअरेंजमेंट वाली चीज़ भी हम यहाँ पे नहीं सोचते हैं, ठीक है। तो इस यही पर्टिकुलर कारण है। तो आपको सिंपली ये ध्यान रखना है कि S N one S N two नहीं हो सकता, एस एन टू नहीं हो सकता, बैक साइड अटैक पॉसिबल नहीं है। एस एन वन क्यों नहीं हो सकता, वन डिग्री से अटैच है और अगर यहाँ से बी आर निकालेंगे तो हमको ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ जाएगी जितनी इस कंपाउंड में रिलीज नहीं होगी, तो ओवरऑल रिएक्शन हो जाएगी एंडोथर्मिक, जिसकी वजह से ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं हो पाती है, ठीक है। तो क्या आंसर आ जाएगा, option D all of these, ठीक है। आइए करते हैं क्वेश्चन फोर्टीन, ठीक है। क्वेश्चन फोर्टीन में हमसे देखते हैं क्या पूछता है, ठीक है। क्वेश्चन फोर्टीन में हमको एक कंपाउंड दे दिया है इस तरह से, ठीक है, जिसका आप देख सकते हो जो फर्स्ट स्ट्रक्चर है वो कैसा है आपका, थ्री डी स्ट्रक्चर है थोड़ी सी, ठीक है ना, उसमें वो थ्री डी स्ट्रक्चर है। आपको बताना है कि ये जो गिवन कंपाउंड है इसमें कौन सी रिएक्शन से ये प्रोसीड करेगा, एस एन वन से प्रोसीड करेगा, एस एन टू से प्रोसीड करेगा, फिर सी ऑप्शन है both S N one and S N two, या डी ऑप्शन है डज नॉट टेक प्लेस। तो इसका सही आंसर है डज नॉट टेक प्लेस, ठीक है। अब देखिए ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, देखिए हमको जो कंपाउंड बना हुआ है उसको एक बार यहाँ पे हम इस तरह से ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। ये हमको कुछ इस तरह से कंपाउंड बना हुआ और इधर आप ये समझ लो इस तरह से ये थ्री डी स्ट्रक्चर में ड्रॉ किया गया है, ठीक है। एक बार मैं देख लेता हूँ, हाँ ठीक है, ये इस तरह से है। अब यहीं पे बी आर हटा के हमको एच लगाना है, ठीक है। अब देखो ये जो पर्टिकुलर कार्बन है, ठीक है, ये कैसा कार्बन है आपका, थ्री डिग्री कार्बन है, तीन कार्बन से अटैच है, ठीक है। तो अगर तीन कार्बन से अटैच है तो एस एन टू होने के चांसेस तो क्या हो जाएंगे, एकदम नेग्लिजिबल हो जाएंगे। एस एन टू तो यहाँ पे हो ही नहीं सकता। तो एक हमारे दिमाग में पॉसिबिलिटी आती है एस एन वन रिएक्शन की कि सर अगर थ्री डिग्री है तो एस एन वन तो फेवरेबल होना ही चाहिए। तो बात यहाँ पे ये है कि ये एस एन वन भी फॉलो नहीं करता। अब रीज़न देखते हैं, एस एन टू क्यों नहीं करता है, थ्री डिग्री है वो तो हमको समझ में आ गया। एस एन वन में क्या दिक्कत आ रही है, एस एन वन में दिक्कत ये है हमारे सामने कि देखिए ये जो तीन आपकी इस तरह से बेंजीन रिंग है, ये इतनी ज़्यादा यहाँ पे स्टेरिक हिंड्रेंस हो जा रही है कि ये जो तीन बेंजीन रिंग है ये क्या है, प्लानर नहीं है। अगर ये तीनों एक दूसरे के साथ प्लानर नहीं है, अगर ये सिस्टम प्लानर ही नहीं है तो क्या हो जाएगा, रेजोनेंस जैसी कोई चीज़ नहीं हो पाएगी। तो आपका कहीं से भी इस यहाँ पे जो कार्बोकैटायन बन भी जाएगा वो क्या हो पाएगा, कभी भी स्टेबलाइज नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो ये तीनों रिंग आपस में प्लेनर नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि जैसे मान लीजिए अगर ये कार्बोकैटायन है और यहाँ पे डबल बॉन्ड है तो ये रेजोनेंस होता है कब, जब ये सिस्टम पूरा प्लेनर हो। अब अगर ये प्लानर ही नहीं है तो ये कार्बोकैटायन तो कभी स्टेबलाइज हो ही नहीं पाएगा। उसी तरह से बिकॉज ऑफ स्टेरिक हिंड्रेंस ये कहीं से प्लानर है हो ही नहीं पा रहा है, तो प्लानर नहीं है तो स्टेबिलिटी नहीं मिल पाएगी, और स्टेबिलिटी नहीं मिल पाएगी तो कंपाउंड कैसा हो जाएगा हमारा, अनस्टेबल हो जाएगा। तो इस वजह से पर्टिकुलरली यहाँ पे एस एन वन रिएक्शन भी फॉलो अप नहीं हो पाती है, ठीक है। तो इसीलिए इसका क्या आंसर हो जाएगा, option D does not take place. समझ में आ रही है बातें, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन फिफ्टीन।
क्वेश्चन 15 में हमसे क्या पूछ रखा है कि what is the correct reaction coordinate diagram for the following solvolysis reaction. ठीक है, अब फिर से सॉल्वोलाइसिस शब्द यूज़ किया गया तो आपको समझ में आना चाहिए कि सॉल्वोलाइसिस यूज़ ही करते हैं जब सॉल्वेंट न्यूक्लियोफाइल की तरह वर्क कर रहा हो। यहाँ पे water as a nucleophile work कर रहा है तो नाम क्या होना चाहिए, सॉल्वोलाइसिस की जगह पे भी और अच्छा वर्ड क्या हो जाएगा, हाइड्रोलाइसिस। ठीक है, अच्छा देखिए ये आपका कुछ इस टाइप से है, ये हमको बना हुआ है सी एस थ्री यहाँ पे है और ये बी आर है। चलिए बताइए फर्स्ट स्टेप क्या होगा इस रिएक्शन का। फर्स्ट स्टेप तब होगा जब यहाँ से बी आर आपका लीव कर जाएगा और सी एच थ्री इस तरह से यहाँ से जब बी आर निकल जाएगा बी आर माइनस के फॉर्मेट में, और यहाँ पे क्या बच जाएगा, कार्बोकैटायन बच जाएगा। फिर अगला स्टेप क्या होगा, अगला स्टेप होगा एच टू ओ का अटैक, एच टू ओ यहाँ पे इस तरह से अटैक करेगा तो फिर से क्या बचेगा, देखिए ये बनेगा सी एस थ्री, यहाँ पे बनेगा ओ एच टू प्लस, इस टाइप से हो जाएगा। ठीक है, फिर लास्ट स्टेप में क्या होगा, यहाँ से एच प्लस लॉस हो जाएगा और सिंपली आपका ये हो जाएगा सी एस थ्री और यहाँ पे आ जाएगा ओ एच। ठीक है, अब ध्यान से देखिए इस रिएक्शन के दौरान कितने इंटरमीडिएट बन रहे हैं। एक इंटरमीडिएट आपका ये है, ठीक है, ये एक इंटरमीडिएट है और दूसरा इंटरमीडिएट ये बन रहा है। ये आपका फर्स्ट इंटरमीडिएट है और ये आपका सेकंड इंटरमीडिएट है। एक इंटर यानी दो इंटरमीडिएट है और आपको पता है कि एक इंटरमीडिएट हमेशा दो ट्रांजिशन स्टेट से घिरा हुआ होता है। अगर मैं इसका डायग्राम प्लॉट करने की बात करता हूँ तो जैसे मान लीजिए इस तरह से इसका कुछ डायग्राम प्लॉट होगा, मैं आपको समझाता हूँ, देखिए ध्यान से। ये जो रिएक्शन कर्व में ये जो डिप होती है ये इंडिकेट करती है इंटरमीडिएट को, ठीक है, यानी यहाँ पे भी क्या आएगा, ये इंटरमीडिएट आएगा। ये थोड़ा सा मेरे को इस तरह से बनाना चाहिए था, ये इंटरमीडिएट आएगा। ठीक, एक इंटरमीडिएट हमेशा दो ट्रांजिशन स्टेट से घिरा होता है, यानी ये इंटरमीडिएट है तो ये होगा ट्रांजिशन स्टेट 1, ये क्या होगा ट्रांजिशन स्टेट 2, ये क्या होगा ट्रांजिशन स्टेट 3। देखिए ये जब भी देखिए आपका इस तरह से हमेशा फॉलो अप होता है, ठीक है। अगर ये इंटरमीडिएट है तो अगल बगल दो ट्रांजिशन स्टेट इसके होते ही होते हैं। तो ये दिमाग में बैठा लीजिए कि एक इंटरमीडिएट अगर है तो उसके दोनों तरफ क्या होंगे, ट्रांजिशन स्टेट होंगे। तो इस पर्टिकुलर रिएक्शन में दो इंटरमीडिएट बन रहे हैं, तो यानी एक इंटरमीडिएट के अगल बगल ट्रांजिशन स्टेट, फिर इसके अगल बगल, यानी इस, इस पर्टिकुलर रिएक्शन में तीन ट्रांजिशन स्टेट भी क्या होंगे आपके बनेंगे। तो ऐसा कर्व हमको कहाँ पे बना के दे रखा है, ऑप्शन बी में बना के दे रखा है, जो कि क्या हो जाएगा हमारा सही हो जाएगा। ठीक है, इस टाइप से आपको ये सब क्वेश्चन करना चाहिए। ठीक है, तो ये थे कुछ क्वेश्चन हमारे एम एस चौहान के। अगर आपको किसी और क्वेश्चन का वीडियो सोल्यूशन चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन नंबर लिखें, उसका वीडियो सोल्यूशन आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। So that's all for today and thank you for watching.